तो कैसे हैं आप लोग चलिए हम शुरू करते हैं हमारा एलेक्टिक फील का सेशन आज के सेशन में मैं आपको इस बोर्ड बे पढ़ाने वाला हूं यहाँ पर क्योंकि जो हम आज concept देखने वाले हैं या numerical देखने वाले हैं उसके लिए हमारे लिए यह suitable है कि हम directly यहाँ देखें इसके अंतरव क्योंकि जूम लेवल भी अच्छा होता है और clarity में understanding होती है अब तक हमने जो देखा वो यह था के electric field due to uniformly charged ring एक ring है जो uniformly charged है तो उसकी value कितने आई थी? electric field is equal to kqx upon x-bar plus a square का power 3 by 2 what is x? x is the distance of point on its axis ठीक है? यहाँ पर एक ring था और ring का जो axis होता है axis पर distance x और a is the radius of the ring ठीक है? यहाँ पर हमने radius लिया था इस तरह से हमने diagram स्वानाई थी उसकी electric field due to line charge distribution और infinite rod अगर होती है जिसके अंदर में line charge distribution हम लेते हैं infinite rod होती है पूरी ऐसी उससे electric field हमको दो मिलते हैं एक perpendicular एक parallel तो perpendicular to rod k lambda by r r is the distance of point from the line charge k lambda by r sin of alpha plus sin of beta alpha और beta कैसे लेते हैं? alpha उपर की तरफ और beta नीचे की तरफ ठीक है? ऐसा लेते हैं और हमने positive negative लेके ही यह formula बनाया है इसलिए हम direct of angles major करते हैं उसके parallel electric field मतलब कि जो हमारी जो rod है उसको parallel electric field एक component ऐसे एक component ऐसे है तो parallel electric field है k lambda by r cos of beta minus cos of alpha and lastly due to arc एक ऐसा arc लिया था हमने देखो यह ring का ही एक part था यह arc ऐसे लिया था और उससे हमने electric field बनाया है वह बने थी है 2 k lambda by r sin of theta by 2 ठीक है? यह वाली value बनी थी यहने k lambda by r तो यह ही वाला था इसमें से और यह जो sin alpha था तो यह वाला दो बार आया था sin theta by 2 sin theta by 2 ठीक है? इस तरह से आ गया था और फिर हम क्या लेंगे यहाँ पर due to finite rod finite rod यह rod का ही एक section है जिसके अंदर में k lambda sin of alpha plus sin of beta जो था इसके अंदर में एक angle जो है वो 90 हो जाता है और एक angle 0 हो जाता है और आगे क्योंकि अब हम जो पढ़ेंगे उसके अंदर हम integration भी खरने वाले हैं और हम जो है तो disk की electric field निकालने वाले है किसी point पर तो चली देखते हैं उसको ध्यान से देखते हैं यह point को okay friends तो देखो यहाँ पर question दिया हमको find force on charged rod due to charged ring यह एक ring है जिसके उपर में charge है समझ लो ऐसे plus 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 ऐसे करके इसके उपर में uniformly charged ring है और यहाँ पर एक जो है तो एक rod रखी हुई है जो कहा तक जा रही है यहाँ से इसके center से शुरू होती है इसके center से शुरू होती है और infinity तक ज से infinity तक जाने वाली rod है तो हमको क्या है अब rod के बारे में देदिया है कि lambda is charge density काय पर? rod पर. rod भी charged है और यह भी charged है यानि कि दोनों एक दूसरे पर force लगाने वाले है ठीक है? तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ ना कि मेरे पास में force का formula होता है what is force is equal to? force is equal to electric field into charge है na? electric field into charge ऐसा हो इसकी value क्या होथी? electric field की 1 upon 4 by epsilon 0 q upon r square और यह क्यों आ जाता है तो force का formula तो वही बनगा na? coulombs वाला 1 upon 4 by epsilon 0 या फिर k q q upon r square यह की बात होगी? यह capital q आ जाएगा और यह छोटू q इस पर का आ जाएगा लेकिन प्राब्लम यह है कि यहाँ पर single charge नहीं है एक single charge इधर छोटा q ह होता इधर capital q होता तो बहुती आसान था यह तो लेकिन अब यहाँ पर single charge नहीं है तो हम क्या करेंगे? इस lambda coulm per meter यह की charge density है तो मैं क्या करता हूँ? इस से यहाँ से एक दूरी पर कितनी दूरी पर? समझ लेते हैं x दूरी पर हम ऐसा मान लेते हैं कि एक छोटा सा element of charge है ठ element of length इसको बोलते हैं हम और element of length कितना है यह? यह है dx, ठीक है? element of length है dx और dx पर charge कितना होगा? तो मैं dx पर का charge लिखता हूँ, इस पर का charge होगा dq, है न, dq charge होगा तो मैं अगर dq की value लिख्यूं तो यहाँ पर आजाएगा dq is equal to क्या होता है? देखो, charge is equal to क्या होता है? charge density into length, तो charge density किती आजएगी? lambda into length कितना आजाएगा dx अब यह बार बार बताने की दरूत नहीं है क्योंकि यह आपको आता है, यह कैसे निकालते हैं बोलके तो तो यह अपने पास में case हो गया अपने पास में कि dq की value अपने को मिल गई है, अब यहाँ पर अगर dq एक charge मिल गया, तो पूरे ring की वजए से इसके उपर जो force लग रहा है, वो छोटा सा force निकाल लेंगे फिर इस ring की वजए से यहाँ पे लगने वाला force, यहाँ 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 लग मतलब हमारे को अगर total f निकालना है तो total f बोले तो हमारा हो जाएगा integration of df df कहा से कहा तक ? 0 से लेकर infinity तक ठीक है ? 0 से infinity तक यह ऐसा करना पड़ेगा अच्छो df की value क्या है ? तो मैं ऐसे लिखता हूँ df is equal to सबसे पहले हमको लिखना पड़ेगा df is equal to यहां से लगने वाला force force is equal to electric field into charge होता है तो मैं ऐसे लिखूँ यहाँ पर electric field d e और d e का यहाँ पर cos theta component आता है आपको मालूम है उसकी value अपने को मालूम है ठीक है न तो यहाँ पर लिख देंगे यह चोटी electric field नहीं है रिटा ऐसा sorry इसको फिर से लेना पड़ेगा electric field है वो electric field है इसकी वज़े से total electric field यहाँ पर दो electric field है न दोनों का resultant तो यहाँ भी क्या आजएगा electric field along the axis क्योंकि अ वर्टिकल वाली तो cancel हो गई along the axis वाली तो if cos theta component है उसका integration करके जो अपने मास में value आती है कितनी आती है k q यह charge q into x upon x का square plus a का square का power 3y 2 यह radius है a वाला ठीक है यह ले लिया मैंने into यह होगा electric field into charge dq dq की value कितनी है dq की value lambda dx lambda dx रग दिया यह होगा मेरे पास में force छोटा सा force तो मैंने क्या किया भी कि एक छोटा सा force निकाला अब यह force को मेरे को निकालना पड़ेगा total अनंद तक यहां से लेकर infinity तक पूरा निकालना पड़ेगा तो पूरा निकालने के लिए हम क्या करेंगे इसके integration करना चाहेंगे आप देखो integration का यहां पर एक funda सिखाता हूँ आपको क्योंकि यहां पर देखो किसका हो रहा है integration x dx का integration हो रहा है तो मैं इसे लिखोंगा कि f की value आने वाली है integration of k q lambda upon x का square plus a का square का power 3 by 2 into x dx और integration हो रहा है 0 से लेकर infinity तक अब यह problem हमारा यह है कि अगर x dx का integration निकालना वो तो निकल जाता है वो तो आसन है लेकिन denominator में यही भी तो है इसका integration निकालना थोड़ा सा कठीन होता है ठीक है तो हम क्या करते है एक new method सीखते है यहाँ पर एक method क्या होता है देखो integration का method होता है अगर आपको याद हो कि ना याद हो और जिसको नहीं आता है integration का method में बता देता हो क्या करना है यह denominator आपको दिख रहा है ना इसको let x square plus a का square इसको मान लेना है कि t का square है ठीक है इसको मान लो थोड़ी दर के लिए मान लो यह है substitution इसको substitution integration बोलते है ठीक है तो अपने नाम दिया square सभारी नाम नहीं उसकरता भारी square plus a square is equal to t square आपने इसकी value को t square माना अच्छा अगर इसकी value को आपने t square माना तो यहां पर हमारे पास बहुत आसानी हो जाएगी ना भी लेकिन problem अब यह होगा कि अगर हमने इसको t square मान लिया तो हमारे यह जो values है limits 0 to infinity है किसकी limit है? x की limit है x की value minimum 0 है x की value maximum infinity है तो हम उसको t के उपर में लगा नहीं पाएंगे और x dx के जगे पर क्या put करेंगे तो हम क्या करते हैं इसका derivative लेते है हम इसको बोलते है differentiate differentiate करो इसको तो differentiate करेंगे तो दिखो a जो है यह constant है na a is constant a constant का derivative क्या होता है 0 होता है तो derivative असका निगलेगा क्या निगलेगा? 2x into dx हैंना 2x into dx इसका integration is equal इसका integration निकलेगा 2t into dt ऐसा बस हमको यह चाहिए था तो 2t into dt यह integration आगया किसकी जगह पर आगया ज़र से 2, 2 gets cancel होगा तो यहाँ पर बचा x dx इसकी जगह पर आप पुट कर सकते हो t into dt आप देखो ओपर t dt आजाएगा नीचे t का square आजाएगा मैंने यह पूरे term को पूरे 2 term थे नहीं हटाने के लिए मैंने सब कुछ किया तो अब देखो अपना integration कैसे हो जाता है अब easy हो जाता है अब क्या करेंगे हम f की value को लिखेंगे pen चलेंगा तो और यहाँ पर लिखेंगे k q lambda integration of 0 से अचा नहीं अभी limit नहीं बोल सकते क्योंकि t की limit बदल जाएगे यह भी तो मैं इसको लिखता हो integration of क्या हो जाएगा x dx की जागा कोन आने वाला है तो मैं लिखोंगा t dt आने वाला है और नीचे देखो यह पूरा t का square है तो t का square और उसका power कितना 3 by 2 अगर आपको यह point समझ में नहीं आएगे ना तो इसको repeat करके देखना है यह video को लेकिन यह बहुत important है यह चीज़ बहुत आसान हो जाता है यहां से देखो k q lambda integration of यह देखो t square है तो यह बन जाएगा t dt upon एक इक step में बड़ा बड़ा की लिखते जा रहा हूं यह 2 से 2 cancel होगा तो बचा नीचे t का cube और यह t से यह cancel होगा नीचे कितना बचा नीचे आपके बस में स्रिफ t square बचा है तो यहां से हो जाएगा f is equals to integration of dt upon t का square ठीक है अब limits कहां से कहां तक यह important है तो हम यहां पर लिखेंगे इसकी limits देखो जारा limits कहां से होगी तो मैं लिखता हूं कि अगर देखो x की limit कहां से कहां तक थी 0 से infinity तक थी तो जब x की value 0 होगी देखो इस equation को बोलेंगे अपने equation 1 substitution की equation तो मैं बोलूँगा put x equal to 0 in equation 1 equation 1 में x की value 0 रखो तो इसकी value 0 होगी तो value क्या हो जाएगी देखो t square की value हो जाएगी आपकी t की value a के बनाबर कितनी हो जाएगी a के बनाबर हो जाएगी अच्छा और put अगर मैंने किया x equal to infinity तो अगर x equal to infinity कर दिया मैंने तो infinity में कुछ भी मिलाओ तो t की value कितनी हो जाएगी t की value हो जाएगी infinity तो मेरे limits कहां से आजाएगी अब देखो limit आजाएगी a से लेकर infinity तक a कोने अपना a मालू में न? radius है तो t की यह हो गए आपकी limits तो यह limit आपने यहाँ पे put कर दिये अगर आपने यह limit पूट कर दिये है यह कहां गया kq lambda कहां गया इसको लिखना चाहिए न? तो इदर में रहे गई है kq lambda रहे है वो ठीक है तो यहाँ पे हमारा f का value क्या हो जाएगा kq lambda और integration of t square t square ऊपर जाएगी क्या बनता? t का power minus 2 बनता उसका integration क्या होता है? t का power minus 2 का integration होता है t का power minus 2 plus 1 और divided by minus 2 plus 1 है न? पावर से और कहां से कहां तक? a से लेकर infinity तक a से infinity तक values दिख रही है न? ठीक है? board दिख रहा है यहां तक कि यहां तक तो दिख रहा होगा शायद तो यह हो जाएगा आपका kq lambda और यह हो जाएगा आपका t का power minus 1 upon यह क्या है? minus 1 है तो minus आजएगा minus आजएगा यहां पे और यहाँ आजएगा 1 upon t ठीक है? और a से लेकर infinity तक चलो values put करते हैं इसके तक तो kq lambda यहाँ आजएगा आपके बास में minus 1 upon infinity minus और यह वाला minus minus gets plus 1 upon a ठीक है? तो value क्या बनगे आपकी? क्या बनगे? यह तो 0 हो जाएगा ने पूरा term? यह तो पूरा term 0 है minus वाला यह सिरी plus वाला term बचेगा तो kq lambda upon a यह है हमारा total force ठीक है? इसको force बोलते हैं अगर आप देखेंगे कि यह force निकला है अगर a के जगा पे r अगर radius होता a जो है मेरा यह radius है अगर मेरा radius r होता तो kq lambda by r equation अंदर आता था equation हमारे पास में यह answer होता था क्या यह बात आपको समझ में आई? अगर नहीं समझेओ तो वापास से फिर से देखो इसको हमने यहाँ पे क्या किया? कि इस ring की वज़े से यहाँ पर लगने वाला एक force निकाला पहले और force निकलता है electric field into charge करने से तो यहाँ का charge हमने dq वो value लिखा था हमने उसको df निकाला और df का फिर integration लिया अब integration लेने के लिए denominator हमारा थोड़ा सा कठिन था हमने denominator को थोड़ा सा आसान किया कि substitution किया t square का और उसका derivative लेके x dx की जगा t dt रखा ठीक है तो कुछ books में आपको ऐसा भी मिल सकता है कि x square plus a square की value t square put करो और x dx की value t dt put करो ठीक है वो यह नहीं बताते हैं यह ऐसा आया हो यहाँ से आया है बस उसको put कर देना होता है ठीक है अब आप जब t dt रखोगे तो इसकी limit change हो जाएंगी इसकी limits change होगी और वो limits क्या हो जाएंगी a से लेकर infinite तक हमने कैसा put किया हो equation 1 के अंदर आपने values रखी थी equation 1 में values रखके आपने निकाला x की value को 0 किया आपने क्योंके minimum value उसकी 0 होती है उसकी value को 0 करके t is equal to a निकाला और बाद में इसको infinity किया तो t is equal to infinity value आई ठीक है इस तरह से हमने values रखके integration निकाला और question खतम समझा बात आपको ठीक है लिखो अब देखिए इसी question का smart method क्या होगा smart method क्या होता है देखो आपको यह पता है कि जितना force यह ring इस rod पे लगा रहा है तो action reaction पेर यह बोलता है कि यह rod भी जो है इस ring पर उतना ही force लगा रहा होगा रिंग जितना rod पे लगाएगा उतना ही rod हमारा ring पे लगाएगा force ठीक है तो आप क्या कर लेते हैं यह जो rod है इसको हम एक मान लेते हैं यह semi-infinite rod मान लेते हैं इसको जिसकी charge density lambda coulomb per meter है ठीक है ऐसा मान लेते हैं और यह मान लेंगे कि इसके इस end पर कितनी दूरी पर यह दूरी पर एक ring है ठीक है और अब यह ring के उपर में charge है हर जगा देखेंगे आप तो total charge कितना है q है q q q q यहाँ पर dq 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 सब करके q charge से इसके उपर में ठीक है तो आप अगर मैं यह बोलता हूं आपको कि यह जो है uniform line है हमारी line charge है line charge के एक end पर electric field कितनी होती है electric field at end जो होती है वह कितनी होती है k lambda y a होती है ना ऐसा होता है k lambda y अभी तो दिये थे अपर ने थोड़े दिर पहले तो लिखे थे ठीक है यह होती है तो अगर मैं आपको बोलूँगा कि यह यहाँ पर electric field यहाँ पर electric field है ठीक है इस तरह से यह वाली electric field इस जगा पर होगी यह इस जगा आप निकाल रहे हो इसको मैं यहाँ से बताता हूं इसको देखो जारा यह देखो तो एक यह direction में होगी k lambda by a और एक इस direction में होगी नीचे की तरफ यानि कि यहाँ पर दो electric field होगे न एक downward अरे कैसी तो इसको भी क्या बोलेंगे k lambda by a बोलेंगे इस तरह से हमारे पास में electric field हो जाएगी इसकी अब यह electric field यहाँ पर दो अलग अलग direction में हैं तो मैं आपको यह बोलूँगा कि यह जो horizontal electric field है यह तो cancel हो जाएगी देखो दरा यह वाले point पर देखेंगे तो एक electric field इदर एक electric field नीचे यह पीछे वाले point पर देखेंगे तो एक electric field इदर और एक electric field नीचे ऐसी हो जाएगी न तो हर जगह का अगर आप लेंगे तो horizontal component यह component इसको cancel कर रहा है इदर का component क्योई इदर है इसको cancel out करेगा ठीक है इस तरह से तो हर एक component अपने आपको एक दूसरे को cancel करेगा horizontal वाला तो horizontal वाले सारे component कैसे हो गए यह perpendicular electric field है न बाई अरे मेरे बाई यह perpendicular electric field है और यह line को perpendicular और यह गोंसी है line को parallel यह line को parallel electric field है तो यह वाली ले लेंगे आपने इसको अब अगर मैं आपको यह बोलता हूँ कि यह electric field एक perpendicular है और एक parallel है तो देखो सारा क्या होने वाला है यह electric field सब दूसरे कैंसल कर दी बाची कोंसी यह वाली तो इसका हम value लेंगे यह electric field total नीचे की तरफ downward हर point पे तो हर point पे तो कितनी हो जाएगी e net is equal to k lambda upon a बस इतनी हो जाएगी हर जगस ठीक है integration यह हो गए अपनी total electric field total electric field अब अपने को force चाहिए तो force is equal to electric field into charge इसके पूरे total charge कितना है अगर आप ऐसा करके integration भी लोगे लोगे तो है भी dq आएगा dq का integration q आता है तो मैं भी लोगे total charge कितना है q है तो value कितनी हो भी फिर f net की f net is equal to e k lambda by a k lambda by a into q k lambda q by a k lambda q by a क्या ही बास बराबर है तो इस तरह से भी इसको लिया जा सकता है ठीक है इस तरह से भी सोच सकते हो कि यह line जो है इसके उपर electric field लगा रही है ठीक है बस समझ में आपको तो बस इतना ही जानना हमारे लिए ज़रूरी है तो देखिए हमारे पर next question क्या दिया हो है two charges are placed along the axis of ring in y direction याने vertically upward direction में आपको एक ring का axis जा रहा है उसके उपर दो charges रखे हो है एक x1 distance पे है एक x2 distance पे है और हमको यह पूचा है कि क्या दोनों stable है या दोनों का unstable है equilibrium की बात हो रही है है काई की बात हो रही है equilibrium की बात हो रही ह थोड़ा question को मैंने short में लिखा आपके लिए तो equilibrium की बात हो रही है x1 और x2 दोनों भी stable equilibrium में है या दोनों unstable है या फिर एक stable है दूसरा unstable है या alternate ठीक है तो इस तरह हमको यह चेक करना है कि अभी unstable equilibrium दोनों का होगा या नहीं होगा यहाँ पर आपको बता दू कि अगर आप ज लग रहा है क्योंकि यह charge plus है q और यह भी plus charge है q तो यह सारे ring की वज़े से axial point पर यानि के kqx by x2 plus a2 का power 3 by 2 यह वाला force उपर की direction में लग रहा है तो electric field का जो force लग रहा है force due to electric field उपर की direction में लग रहा है और यह वाला जो अपना charge है जिसका mass m है उसके उपर नीचे की तरफ एक force लग रहा है जिसको हम बूलते हैं कौन सा वाला force gravity का force ठीक है ऐसा होगा तो एक electric force है और एक gravity का force है यह दोनों forces उसके उपर में लग रहा है तो अब आपने को पूचा है कि क्या दोनों भी stable equilibrium में है कि दोनों भी unstable है वगर जो भी है option आपके पास तो क्या करेंगे देख रहा है कि दोनों equilibrium में आएंगे लेकिन equilibrium ऐसा होना चाहिए कि अगर मैंने उसको धक्का दिया आगे जाने के लिए ओपर जाने के लिए तो वह ओपर जाने के बाद में ओपर नहीं जाना चाहिए वापस नीचे आना चाहिए अगर वो वापस नीचे आया तो stable equilibrium होगा और due to ring ring of charge की वजए से जो हमारे पास में graph था वो graph कैसा था देखो वो graph था ऐसा न ऐसा और नीचे भी था इधर का part ले लेते हैं समझो इधर का part अगर ले लेते हैं तो देखो electric field यहाँ पे 0 है electric field यहाँ भी 0 है अच्छा यहाँ पे electric field किसी एक point पर यह समझो x1 point है मेरा electric field इतनी है कितनी यह वाली value है electric field की क्या इस point पर भी electric field उतनी होगी सेम होगी न यह point है हमारा x2 ठीक है तो यह x1 और x2 यह यहाँ यहाँ है अब मुझे यह बताओ कि x1 को अगर आप यहाँ से आगी की तरफ displace करते हो तो क्या electric field की value बड़ रही कि नहीं तो force का formula क्या होता है electric field into charge electric field into charge यहने force is directly proportional to electric field हो गया तो अगर देखेंगे आप यहाँ से आप x1 से जब displace करते हो आप मैं ऐसे लिखता हूँ यहाँ पर if x1 ऐसे लिखेंगे उसको if charge on x1 is displaced क्या होगा देखो electric field की value बड़ जाएगी electric field की value बड़ेगी तो f will increase यहने force will increase कौण सा electrostatic force electrostatic force will increase increase होगा यह electrostatic force increase हो जाएगा electrostatic force increase हो जाएगा और क्यूंके आपने उसको यहाँ पर रखेते है आप यहाँ पर रखेते हो तो उसका mass अलग होगा तो यहाँ पर क्योंकि वो इस point पर वो equilibrium में था, इस point पर वो equilibrium में था, मतलब क्या हो जाएगा electric force is greater than आपका gravitational force हो गया, gravitational force हो गया तो इसको बोलेंगी हम unstable unstable equilibrium क्योंकि F e उसको लेकर चला जाएगा दूर F e दूर लेकर चला जाएगा मतलब gravity उसको वापस ला नहीं सकती, यानि mg उसको वापस नहीं ला सकता, ठीक है? बास का समझे जारा, अगर वो electric field यहाँ से बढ़ जाएगी इतनी हो जाएगी, इतनी हो जाएगी अगर आपने इसको displace किया तो क्या होगा देखो जारा, अगर आपने इसको दूर हटाया, क्योंकि इसका mass इसका mass अलग होगा, इसका mass अलग होगा, दोनों का mass same नहीं होगा, दोनों का charge same है, दोनों का mass अलग-अलग होगा, क्यों? क्योंकि यहां पे equilibrium में आ रहा है और यहां मतलब मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि मेरा जो mass है M1 is greater than M2 है ठीक है ऐसा है M1 is greater than M2 है M2 का mass कम है अब इसका mass तो कम है already क्या होगा मालूम है जैसे ही अब यह दूर जाएगा यह दूर जाएगा तो क्या होगा देखो F e decrease हो जाएगा है कि नि? F e decrease होगा F e decrease होते ही के साथ यह क्या हो जाएगा F e कम पढ़ जाएगा और gravity ज्यादा हो जाएगी अब gravity ज्यादा होने के पाद उसको वापस लेके आएगी नीचे की तरफ gravity उसको वापस लाएगी तो हम उसको बोलेंगे के gravitational force bring it back to x2 point यहां लेके आएगा मतलब यह equilibrium कौन सा है stable समग्या बलेंगे कौन stable में है? x2 stable है यह न? x2 stable है और x1 unstable है यह option है b option है b option आपको बैट रहे है कि x2 stable equilibrium में है x1 unstable equilibrium में ठीक है समझ में आई यह बात चलो coffee okay तो चलिए most important point electric field due to uniformly charged disc हमको disc की यह uniform charged disc है उसकी हमको electric field निकालनी है ठीक है तो electric field कहां पर निकालनी है point p पर निकालनी है point p बोलो थी कितने दूर है x दूर है अब अगर यह एक ring होता देखो यह disc है ना तो यह पूरी fill up है ठीक है यह disc पूरी completely fill up है अगर यह ring होता तो यहां पर electric field आती ठीक के q x upon x square plus r square का power 3 by 2 ऐसे आ जाती थी ठीक है लेकिन यह ring नहीं है यह क्या है एक disc है तो मैं आपको क्या यह बोल सकता हूं कि disc जो है ऐसे बहुत सारे ring से बनी होंगी देखो अगर हमने ऐसा लिया समझो कि मैं यहां से यहां से यह radius को capital r कर लेते हैं ठीक है और यहां से छोटू r दूरी पर एक ring बनाता हूं मैं ठीक है this is a ring of radius small r ठीक है take a ring of radius small r ठीक है एक ring अच्छा उसकी thickness कितनी होगी of thickness d r ठीक है d r उसकी thickness होगी यहां से अगर मैं इसकी distance इसकी thickness निकालता हूं तो thickness आती है इसके अपर में charge कितना होगा charge इंक की इंक कितना कितना होगा इसके इसके अपर में charge होगा Dq-Dq होगा तो मैं इसको बुलूँगा Dq-Charge will be, dq charge will be, इसकी अगर आप देखते हैं यहाँ पर में लिखूँ, तो sigma होती है charge density, है ना कौन सी charge density बोलते है उसको surface charge density बोलते है ना surface charge density का formula क्या होता है sigma is equal to q upon area होता है, तो अगर मैं जो है तो dq लिखना चाहूँ तो कैसे लिखेंगे हम, dq is equal to sigma into dA, छोटा सा area अच्छा area कितना होगा देखो दरा dA is equal to, area फूरा total कितना होता है, pi capital R का square होता है, ठीक है, pi total capital R का square, बट मेरे को यह ring का area चाहिए, तो मैं dq बोलता हूँ, dA बोलता हूँ dA is the area of ring ठीक है, of thickness कितनी थिकने से उसकी, br br, thickness का एक ring है, तो area कासे निकालते हैं? area निकालते हैं, dA is equal to length into thickness length into thickness है ना, तो length किती है? 2 pi r छोटो r ना, यह हो जाएगी इसकी length into thickness thickness किती है? dR तो यह होगा आपका dA ठीक है, dA आपने निकाल लिए, तो dq की value कितनी हो जाती है? dq is equal to sigma d है, तो मतलब कि क्या होजागा आपके बास में? यह आजाएगा आपके बास में sigma into 2 pi r dr, यह होगा आपका dq की value ठीक है? क्या यहां तक कि आपको dq समझ में आया? अच्छा, चलो dq निकालने के बाद, अब हम चलते हैं e-letric field निकालने को तो इस जगह पर elektric field कितनी होगी? तो हम क्या बsolеловेंगे? इस जगह पर electric field होगी छोटी सी electric field क्यूके यह रिंग की वजए से लह रहे न आप यहां पे देखो यह रिंग की वजए से इस रिंग की वजए से इस जगे पर electric field होगी d e यह न, ऐसी होगी electric field, फिर, उपर वाले ring की वज़े से, ये वाले ring की वज़े से, हर एक ring की वज़े से, मुझे integrate करना पड़ेगा, तो मैं क्या बलता हूं इसको, कि integrate करने के लिए, मुझे पहली DE की value तो चाहिए, तो DE की value कितनी होती है, ring की वज़े से electric field कितना होता है, ring की व तो अब electric field को हम लिखता का ऐसा है, देखो जरा, अब actually ये electric field का general formula है, मैं इसको लिखू गया, general formula due to ring, है न, ring की वज़े से, तो मेरी electric field कितनी होगी, मेरी तो छोटे से ring की वज़े से हो रही है न, DR thickness वाला ring, उसकी वज़े से छोटी electric field, DE is equal to K into DQ into X upon X square plus R square का power 3 by 2, ऐसा हो जाएगा, ठीक है न, ये भी बास सही है, अच्छा, लेकिन ये capital R जो है, ये कौन सा रहेगा, क्योंकि मैं ring कितने दूर ले रहा हूँ, R distance पे तो ये क्या हो जाएगा, छोटो R हो जाएगा, समझे बात आपने, इस तरह से ये change होगा, values देखते चलो, एक ring लिया हमने, उसक जरी है electric field, मतलब ये वाला गर आप plane देख रहा हूँ, ये horizontal plane है न, क्योंकि है, तो ये ring की वज़े से, इस point पर electric field, ऊपर, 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 ऐसा करते जाएगे, अपर ये वाले point पर electric field निकाल सकते हो, कहीं भी निकाल सकते हो, फिर, आच्छा, ये ring की वज़े से, इसके बाज integrate करना पड़ेगा, integrate कासा करेंगे, dq की value तो put करो लेगे, तो ये हो जाएगी integration, dq की value कैसी हो जाएगी, k into dq की value कितनी है, k sigma 2 pi r dr, है न, और ये dq की value होगी, उसके बाद में कोने x है, और उसके बाद नीचे कोन आ जाएगा, नीचे आ जाएगा आपके बास में, x square plus r square का power 3 by 2, है की नहीं, बस सही है, ऐसा किया न, अब देखो, यहाँ पर r dr है, r dr, x तो constant है, x देखो change नहीं हो रहा, लेकिन r change हो रहा है, मतलब r dr आपके पास में है, नीचे भी देखो, यहाँ पर r आ रहा है, तो इसके नदर हम वही method लगाएंगे, जो हमने थोड़ी देर पहल न, तो r की value 0 हो सकती है, या तो capital R हो सकती है, है न, या तो capital R हो सकती है, तो capital R तक, ओके, चलो, ठीक, इसका derivative कासी निकलेगा, इसका derivative निकलेगा, आपका x, क्यूंके x constant है, derivative 0 हो जाएगा, r का derivative का निकलेगा, 2r into dr is equals to 2t into dt, हैना, integration निकला, x constant है, यादर को, x is constant, चीजों प t रखो, अच्छा, limits निकाल लेते हैं, limits, ये limit की तीजी 0 से लेकर capital R तक थी, अब इसकी limit क्या हो जाएगी, देखो, अगर आप इस equation में क्या करते हो, इस equation में आप सबसे पहले क्या put करोगे, x constant है, उसको छोड़ दो, r की value 0 put करो, तो t की value क्या जाएगी, t की value x के बराबर, और कब, जब आपने r को 0 किया, और t की value, under root of x square plus r का square, जब आपने r की value को capital R रखा, अरे देखो ज़रा ध्यान से, ये 0 put के आपने इसके अंदर, तो t square is equals to x square, मतलब t is equals to x, अच्छा, r put के आपने इसके जगए पर, तो r square plus x square, और t square की value है, तो root निकाल ले, उसका तो आप आपने क्या करोगे, d e से e हो जाएगा अब, e net is equal to, कौन-कौन बाहर, k sigma 2 pi x बाहर, k sigma 2 pi x बाहर, ठीक है, और integration किसका हो रहा है, integration हो रहा है, x से लेकर, तो root of x square plus r square तक किसका integration हो रहा है, t dt, क्योंकि देखो, ऊपर कोन है, r dr बचा था, r dr, उसके जगए कोन है, r dr के जगए t dt है, t dt upon t का, t का power square, t का power 2, 2 to gets cancelled, t का cube, है ना, तो ये t के साथ में cancel हो गया, अच्छा, k की value को, अगर मैंने ऐसा foot कर दिया, तो 1 upon 4 pi epsilon 0, है ना, 4 pi epsilon 0, अगर मैंने ये foot कर दिया, तो मेर upon 4 pi epsilon 0, ये 2 pi से नीचे का, cancel हो गया, तो value क्या बचाएगे अपने बास, e net is equal to, यहां से value बचाएगे अपने बास में, sigma x upon 2 epsilon 0, है की ना, ये पूरा, ये put करते ही, ये बचाएगे अपने बास, और integration जब आप लोगे, तो integration में देखो, ये क्या है, यहां पर t square बचा है, नी integration करने के लिए, और नीचे भी क्या जाएगा, minus 2 plus 1, है के नी, कहां से कहां तक, वोई, x से लेकर, तो x square plus r square तक, ठीक है, ऐसी value होगे, तो ये क्या बचाएगे आपके बास में, t का power minus 1, नीचे जाएगे बन गया t, तो ये हो जाएगा आपके बास में, sigma x upon 2 epsilon 0, 1 upon t, और उस value हो जाएगे अपने बास में, अपने बास value हो जाएगी, sigma x upon 2 epsilon 0, और अंदर आजाएगा, ये वाली value, अब यहाँ पर minus है, ये एक minus है, इसका minus बचाएगा, इसका minus यहाँ आएगा, तो इसके अंदर में आजाएगा, minus 1 upon, under root of, x square plus r square, minus minus gets plus, 1 by x, तो यह होगा है मेरा final answer, क्या answer निकला मेरा, e is equal to, sigma x upon 2 epsilon 0, 6x नहीं आए, 6x नहीं है, sigma x upon 2 epsilon 0, और अंदर वाली बचाएगी, 1 upon x minus 1 upon, under root of, x square plus r square, close, ठीक है, ये value बनती है, और अगर आप इससे, value को निकालना चाहोगे, तो x उपर जाएगा, value कैसी निकलेगी, फिर यहाँ से यह उपर जाएगा, इसके साथ ही multiply होगा, नहीं, वैसे मत करो, इसकी final value का निकलती, x अंदर गया, तो x, x, z cancel, बचाएगी, यहाँ पर x, तो e is equal to, sigma upon 2 epsilon 0, 1 minus, 1 upon, नहीं, x upon, x upon, under root of, x square plus r square, क्या यह value दिखाई दे रही है, हाँ, ठीक, camera में दिख रहा है, तो यह है हमारा final answer, क्या यह याद हो जाएगी value, अगर यह याद रख ले होते हो, तो better है, अगर याद नहीं रहता है, तो यह सारा तो अपने को कुछ आता है, ठीक है, इसको एकदम ध्यान से, अगर आप समझते हो, तो यह पूरा case हमारे समझ में आ जाएगा, ठीक है, अच्छा, अब यहाँ तक के तो case आपको समझ में आगा, इसको लिखना शुरू कर दो, आप pause करके video, ठीक है, अगर मैं आपको बता हूँ, देखो, कि, ठीक है, ठीक है, वो मैं आपको sheet का case बात में बता दूँगा, sheet का case में आपको बात में बता हूँगा, यह वाला इतना ही derivation आपने अगर याद कर लिया, तो यह आपके लिए बहुत बड़ी बात है, ठीक है, यह पूरी चीज़ से ध्यान मेरा को, electric field कैसे निकाली, छोटी स electric field, किस की वज़े से, एक छोटे से ring की वज़े से, यहाँ पर electric field, दूसरे ring की वज़े से, तीसरे ring की वज़े से, सारे rings की वज़े से, यहाँ पर electric field बनी, और उसके वज़े हम ने क्या किया, वो rings की वज़े से electric field थी, इसलिए हमने उसका integration किया, कहा से का तक, 0 से लेकर capital R त आगी का part आप ये खुद solve कर सकते हो, ये answer आपका आना चाहिए, ठीक है, क्या ये बात आप खुद समझ में आ रही है, तो इस पर बहुत सारे numerical हम लेंगे, next lecture में अपने तब तक के लिए, thank you very much